हेलो एवरीवन मैं हूँ आईशा खान आपके साथ और आज मैं आपको लेकर आई हूँ कैटल मंडी 2021 यह है स्राप गोट की बहुत ही फेमस और आप देख सकते हैं यह इनका एंटरिंस से और हम यहां से एंटर होंगे और आज दिखाएंगे यहां पर कौन-कौन से जानवर आ सी दिस यहां पर बहुत अच्छा अरेंजमिंट हुआ है सोपी का भी बहुत अच्छे से ख्याल किया हुआ है देख लें यह देख सकते हैं अब लोग यहां पर यह इन्होंने सैनिटाइजिंग गेट बनाए में हैं तो वेरी नाइस विकाज आजकल सोपी को फॉलो करना भ कि अच्छे देख सकते हैं आप लोग यहां पर प्रॉपर अरेंजमिंट किये में हैं चो लोग मंडी आएं तो यह बैंक अलहबीब लेमिटेट की तरफ से इन्होंने यह अपना पूरा एक सैट अप लगाया है यह सारे जानवर देखते जाएं आप लोग यह इनकी टेल से बहुत ड़ लग रहा है क्योंकि वो कंटीनूसली हिला रही है यह देखें आपर सब लोग खाने सारी जो जानवरे वह भी खाने में बिजी हैं यह देखें सारे बच्छडे हैं पिच्छानवे का है और यह कहां का जानवर है कश्मोर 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 इलाके का यह जानवर है और इसका वजन कितना है तीन मन का है और आखरी क्या करेंगे इसके नवी करेंगे इससे कम नी करेंगे आख समस्ट पर आखरी कमर नवी परीड़ करेंगे जानवर है और इसका बजन जो है वह तीन मन इन्हों ने बताया है अच्छा है यह देखें इसका कलर उप्राइट है फुल और ब्राउन कलर करेंगे इसकी पर अच्छा लग रहा है इसकी आइस भी देख सकते हैं है भ्रमा उस debt लग रहे हैं अो और यह उसके बराबर वालजू इसजा पहलर रही भी बाद्क कान पाउज इसको नाम कोई नाम है कि फॉर्च की शास थी नाम है 1960 को अग्या मेश स् को सान प्रह्न के फॉर्च के ये पहलें के इस घ्लागत वादन के PVन आज ऊवर है मतलब आप कशमोर गे हैं च है काई कहाती यह हैजए है इस कणाम देखें कि है सिकनदर बहुत है के यहां पर सबसे कम का जानवर है आपके पास क्योंकि हर किसी की रेंज्ज तो इतनी नहीं होती यह सबसे कम का है 50 60 इस तरह की कोई रेंज में मतलब यह है कि जो नहीं कर सकते हैं गुर्बानी इतने जादा पैसो जिनके पाद नहीं है जिन्हों ने अपना एक अमाउंट बनाया वाई 5-6,000 में हमें करनी है तो यहां पर कोई जानवर नहीं मिलेगा इसा मिलेगा आपके पास नहीं है लेगे अच्छा जाबर्दस यहां पर यह बता रहे हैं कि यह इनके पास नहीं है बट अपनी रेंज के साफ से अच्छा जानवर मिल जाएगा यह देखें सारे हैवी वेट वाले जानवर हैं यहां पर यह तो बहुत ही बिग और टॉल है और बहुत हैवी है और चले इनसे प्राइज भी पूचेंगे कितना फुब्सूरत लग रहा है पूरा फुल वाइट है यह देखें पूरा फुल वाइट है और कितना फुब्सूरत लग रही है और यह तिंक इस साथ से आठ मन इसका वेट है इस सारे इनके पास हेवी जानवर हैं यह देखें यह देखेंगे यह भी काफी हेवी बैल है यह देखें लग बदेल Subscribe उह देखें कितने फी जानवर हैं इनके पास बोब मुआ के उनका वेट देख सकते हैं है इनके बाथीज़ग नंके बाथ। यह तो कितने बड़े बिग बैल है कितने का इंग है यह जा यह तरही नहीं है यह तेखें कितना है और इनने इसका वजन जो है वो चे से सात मन बताया है और यह कितना वाइज जैसे हैं ब्लैक और वाइट किसामने माउं को तक यह पता लग जानवर है यह थोड़े से मुवब्मेंट्स हो रही है इनकी यह देखें आइ तिंक यह दोनों खरीदने की मोड में हैं अंकल देख सकते हैं आप लोग यह वाव जबर्दस इनों पुब्सूरत हैं और हैवी हैं काफी इनका वेट भी बहुत ज्यादा है तो जबर्दस यहां पर इनका यह सौदा होने वाला आज यहां से चले जाएंगे थाए थाए लाग के इनके जानवर थे और नोशेरों के थे यह से साथ इनका जो है वो वजन है मन आप आप लोग यहां से आकर बस तोड़ी सी सर्चेंग करनी है आपने और जिसाट नहीं होना है क्यर्थ है देखें आपकी रेंज के इनका अपि funded परक्रांशे साथ साथ सतर लाग सारे रेंज के जानवर है जो अप जरूर अए सर्च करें और अपना जो आपने सोचा वाह एक घेंग कुर्बानी करनी है तो करनी है तो प्लीज जरूर आए और शर्च करें और अपने हिसाब से यहां से जो अच्छा लगता है जानवर आकर ले जाए अब भाई यह कितने का जानवर है कि सत्तर का है कम क्या करोगे पांच कम करोगे और अच्छा वो छोटा वाला जो है महाँ पे यहां पर कोई चालिस पचास का है क्या आपके पास ढूंडने से मिलेगा अच्छा वाई जाबर दस देखें आप इस सत्तर पिछट्र पचास तक के भी जानवरे बस आपने ढूंडने हैं सर्चिंग करनी है यह देखें यह वालत शोटा जानवरे नोंने बताया कि यह पचास आप से ढूंडना है और जरूर मिल जाएगा यह देखें यहां से यह बैठी विती और वो उट गई है एंड नाव ड़िस मूविंग यह देखें यह देखें आप लोग यहां आ सकते हैं और अपनी रेंज के इसाब से जो आपको जानवर चाहिए यहां से आके ले सकते हैं यहां में आई थी गेट नमबर 3 था सराबगोट की मंडी का यहां पर सारे आपको बैल बच्छडे और गाएं बैल और यह सारे भैंसे वाइरा मिल जाएंगे वाओ देखें उनने 45 जानवर लिया है यहां पर 45 का भी है यह देखें यह इस टाइम एटिंग करी है खाना खारी है यह देखें कितना फुप्सूरा जानवर है और इसका बैल देखें कितना अच्छा लग रहा इसके गले में जो दलावा है यह कहां का जानवर है रहीम यार खान अच्छा और यह कितने मनका है कितने मनका पांच मनका और इसके क्या प्राइस कितने इसके कि दो दस मांग रहे हैं और फाइनली अगर लोग लेंगे तो आप कितने पर छोड़ेंगे इसको है एक सबादस यह देख सकते हैं आप लोग बहुत अच्छा लग रहा है यह और बहुत हैवी भी है पांच ते चे मनका इनका यह जानवर है और यह गया है कि एक साथ का या एक पजास तक का दे रही है एक पचास तक शोड़ा को चोई करेंगा यह देदेंगे तो आप लोग आ सकते हैं और अपनी प्राइस लेंज के इस आप सो यहां पर उसके आकर ले सकते हैं कि देखें यहां पर एक और यह अंकल हैं और इन से पूछते हैं यह कितने का दे रहे हैं का का यह दो कि और कि अचा कि इसके यह धाशियर व्यदी पचास एक पछास अचाव अच्छा अगर कोई लेने आए तो आप कितने भी छोड़ देंगे एक सब्सक्राइब इससे कम नी करेंगे कोई खाज बात इसकी आपका अपना पलावा है अपना पलावा है अच्छा देखें ये इनके अपने फार्म का है और अपना पलावा जानवर है क्योंकि जो लोग खुद पाल रहोते हैं उनको पता होता है कि वो किस तरह से की देखवाल कर रहे है आप लोग देख सकते हैं इनका जानवर ये बहुत अच्छा और खुबसूरत और काफी हैवी भी है इसका मन चार से साड़े-चार मन इन्होंने बताया है इसका वजन है और पेशी और रहीम्यार खान का ये जानवर है बहुत अच्छा है कि सारे जानवर इनी के ही है देख सकते हैं आप लोग और इन्होंने बताया है कि यह दो दसका दे रहे हैं और अगर यह लोग लेने आएंगे तो इक इतने का छोड़ेंगे आप एक नव्यका एक नव्यका देंगे यह सब्भी की नसल का जानवर है तो बहुत अच्छे प्राइज भी यह आप पर डिपैंड करता है कि आप किस तरह के जानवर लेना चाहते हैं यहांसे तो आगर ले सकते हैं अपनी सारी प्राइज की रेंज मैंने आपको सारी बताती है त अगर आप यहां पर आएं तो यह आप पर डिपेंड करता है कि आपको किस नसल का और किस रेंज का जानवर चाहिए आपको बाहर के तरफ आगर सारा व्यू दिखा दी हूं कि कितनी हूज रेंज में यहां पर काउमंडी लगी है शराब गोट की बहुत फेमस है यह और गेट नमबर थ्री पर है जब आपको यहां पर आना होता आपने गेट नमबर थ्री का बोल कर यह आना है कुछ काउस देखें वो लोड होकर जा रही है यह देखें दोनों आपस में लड़ी हैं आपर और टक्रे मारी है यह देखें टक्रे कैसे मारी हैं आपस में आप रच देख सकते हैं आपर काफी लोग आए में हैं पर्चेजिंग के लिए और काफी देट तक वो जो हैं यहां पर से बार्गनिंग कर रहे हैं लोगों से यहां पर यह मैं अपनी वीडियो का एंड करती हूं आपने जॉय किया होगा अपनी होजा शेखान को दीजिए जाज़ा टेक क्यार अलासिस आवरीवान